Hello friends, welcome back to our channel jk study point, जहां पे मैं j&k की geography का फिफ्थ लेक्चर डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसमें मैं डिस्कस करेंगे important mountain ranges and important glaciers of j&k का पार्ट सेकंड। तो जिन्होंने इसका अभी तक पार्ट फर्स्ट नहीं देखा है वो उसे भी देखें, उसका लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां जाके उस वीडियो को देख सकते हैं। और साथ में इस वीडियो सीरीज के बाकी लेक्चर्स जिन्होंने अभी तक नहीं देखे हैं वो उन्हें भी देखें, हमारे चैनल पर विजिट करें, आप वहां जाके उन वीडियोस को देखें। और जिन्होंने हमारे टेलीग्राम चैनल अभी तक ज्वाइन नहीं किया वो उसे भी ज्वाइन करें, क्योंकि लेक्चर की पीडीएफ मैं वहीं पे शेयर करता हूँ और साथ में जितने भी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आते रहते हैं मैं वहीं पे शेयर करता हूँ। और साथ में जिन्होंने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो वो उसे भी सब्सक्राइब करें, क्योंकि इसमें और भी ऐसा ही हेल्पफुल कंटेंट जो है वो आता रहेगा, जो, जो कि आपको आने वाले एग्जाम्स में हेल्प करेगा। तो बिना टाइम वेस्ट करते हुए बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कह रहा है कि between which mountain ranges is Kashmir valley located. तो कौन सी mountain ranges के बीच में कश्मीर वैली जो है वो पड़ती है, कौन सी mountain ranges में कश्मीर वैली लोकेटेड है? तो क्या ये ग्रेटर हिमालयाज और पीर पंजाल रेंजेस के बीच में पड़ती है, क्या ये शिवालिक्स और हिमाचल के बीच में पड़ती है, क्या ये काराकोरम और हिमाचल के बीच में पड़ती है, या ये हिमाद्री और हिमाचल के बीच में पड़ती है? तो पहले क्वेश्चन का जो है वो ऑप्शन नंबर ए बनेगा, कश्मीर वैली जो है ये ग्रेटर हिमालयाज और पीर पंजाल रेंजेस के बीच में पड़ती है। और आपको अगर मैं पीर पंजाल रेंजेस के बारे में थोड़ा सा बताऊं तो इसमें जो है एक फेमस पास पड़ता है, बनिहाल पास, बनिहाल पास जो कि कनेक्ट करता है जम्मू टू श्रीनगर, जम्मू टू श्रीनगर जो है ये कनेक्ट करता है j&k को, श्री, सॉरी, जम्मू को श्रीनगर से ये कनेक्ट करता है। इसमें एक, एक फेमस टनल आता है जवाहर टनल, जवाहर टनल भी पीर पंजाल रेंजेस में आता है, जिसे बनिहाल टनल भी कहा जाता है। और ये जो है वो 2.5 किलोमीटर का टनल है और ये जो कनेक्ट करता है कश्मीर को कनेक्ट, कनेक्ट करता है ये काजीकुंड से, कश्मीर टू काजीकुंड जो है ये कनेक्ट करता है, कश्मीर टू काजीकुंड। और इसमें एक और इम्पोर्टेंट पास आता है सिंथन पास, पीर पंजाल रेंजेस में ही आता है सिंथन पास, एक इसमें एक और पास आता है जो कि कनेक्ट करता है कश्मीर टू, कश्मीर टू किश्तवाड़ ये कनेक्ट करता है, किश्तवाड़ ये जो है ये कनेक्ट करता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पास, पासेस जो है वो पीर पंजाल रेंजेस में आते हैं जो आपको पता होने चाहिए। और ग्रेटर हिमालयाज के बारे में बताऊं तो इसका जो ए, एक और नाम है इसे हिमाद्री के नाम से जाना जाता है, जो कि ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है। और इसे इनर हिमालयाज के नाम से भी कहा जाता है, इनर हिमालयाज के नाम से भी जाना जाता है, इनर हिमालयाज, इनर हिमालयाज के नाम से भी इसे जाना जाता है। तो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेकंड कह रहा है कि which pass connect Jammu and Kashmir with Himachal Pradesh. तो कौन सा पास है जो कनेक्ट करता है जम्मू एंड कश्मीर को हिमाचल प्रदेश से? तो बनिहाल पास की बात करूं तो इसे जो है वो गेटवे की तरह माना जाता है, ये जो है वो गेटवे है गेटवे टू कनेक्ट जो करता है जम्मू टू कश्मीर जो है कनेक्ट करता है, जम्मू टू श्रीनगर जो है कनेक्ट करता है। और अगर क्वेश्चन आए कि इंडिया को कश्मीर से कौन सा पास कनेक्ट करता है, इंडिया टू कश्मीर पूछा जाए तो, तो भी बनिहाल पास ही आंसर बनेगा। इंडिया टू कश्मीर भी बनिहाल पास ही कनेक्ट करता है। और नथुला पास के बारे में बताऊं, अगर ऑप्शन नंबर बी के बारे में बताऊं तो ये जो है इंपॉर्टेंट पास है जो कि इंडिया टू चाइना कनेक्ट करता है, इंडिया टू चाइना। तो ये प्लीज याद रखें, नथुला पास जो है ये इंडिया टू चाइना कनेक्ट करता है। और सी पास, सिंथन पास के बारे में मैंने आपको पहले क्वेश्चन में अभी बताया, ये जो है कश्मीर वैली को कनेक्ट करता है, कश्मीर टू किश्तवाड़ ये कनेक्ट करता है, कश्मीर टू किश्तवाड़ ये कनेक्ट करता है। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड का जो है वो ऑप्शन नंबर डी बनेगा। जम्मू कश्मीर को हिमाचल से जो कनेक्ट करता है वो पीर पंजाल पास कनेक्ट करता है, तो इसका जो ऑप्शन नंबर डी बनेगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्ड कह रहा है कि what is the highest peak of Zanskar range. तो ज़ंस्कार रेंज की हाईएस्ट पीक कौन सी है? तो क्या ये कामेत पीक है, क्या ये ससिर कांगरी पीक है, क्या ये दिस्थांगिल पीक है, या ये खरेवा पीक है? तो इसका जो है वो ऑप्शन नंबर ए बनेगा, कामेत पीक ही है जो ज़ंस्कार रेंजेस की हाईएस्ट पीक मानी जाती है। और बी और सी ऑप्शन हैं जो ससेर कांगरी पीक और दिस्थांगिल पीक, तो ये दोनों पीक जो है वो काराकोरम रेंज में आती हैं, काराकोरम, काराकोरम रेंज में आती हैं ये दोनों पीक। और अगर डी ऑप्शन के बारे में बताऊं, ख-, खरेवा पीक के बारे में बताऊं, तो ये जो है वो पहलगाम में पड़ती है, पहलगाम में पड़ती है। ये एक वॉल्केनिक पीक है, ये एक वॉल्केनिक पीक है जो कि अभी डेड हो चुकी है, इसमें से अब लावा जो है वो अब नहीं निकल सकता, ये पहलगाम में पाई जाती है। और अगर आपको ज़ंस्कार रेंज के बारे में थोड़ा सा बताऊं तो इस, इसमें एक इंपॉर्टेंट पास आता है, जोजिला पास। जोजिला पास इसमें आता है एक इंपॉर्टेंट पास जो कि कनेक्ट करता है ले टू श्रीनगर, ले टू श्रीनगर ये पास जो है वो कनेक्ट करता है। और जो ज़ंस्कार रेंजेस के बारे में थोड़ा सा बताऊं तो ये जो है वो ज़ंस्कार रीजन को सेपरेट करती है, ज़ंस्कार रीजन को ये सेपरेट करती है, ज़ंस्कार रीजन को सेपरेट करती है फ्रॉम लद्दाख, लद्दाख से ये जो है वो सेपरेट करती है ज़ंस्कार रीजन को, ज़ंस्कार रेंजेस। और ये इंडस वैली को भी सेपरेट करती है कश्मीर वैली से, ज़ंस्कार रेंजेस जो है ये इंडस वैली को भी सेपरेट करती हैं, कहाँ से? कश्मीर वैली से ये जो है वो सेपरेट करती हैं। कौन करती है? ज़ंस्कार रेंजेस करती हैं, तो याद रखें। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर्थ कह रहा है कि what is the highest peak of Pir Panjal range. तो हाईएस्ट पीक पूछ रहा है क्वेश्चन पीर पंजाल रेंजेस की। तो ऑप्शन नंबर ए जो है कामेत पीक, ये हमने अभी डिस्कस की, ये जो है वो ज़ंस्कार रेंजेस के हाईएस्ट पीक है, ये जो है वो ज़ंस्कार रेंज की हाईएस्ट पीक है, ज़ंस्कार रेंज की। ऑप्शन नंबर बी के बारे में बात करें इंद्रासन, तो यही जो है वो पीर पंजाल रेंजेस की हाईएस्ट पीक मानी जाती है। तो क्वेश्चन नंबर फोर का जो ऑप्शन नंबर बी आंसर बनेगा। पीर पंजाल रेंजेस में एक और इंपॉर्टेंट पीक है, आती है जो क्वेश्चन में पूछी जाती है बार बार, सॉरी एग्जाम्स में पूछी जाती है बार बार, तो उस पीक का नाम जो है वो दियो तिब्बा, दियो तिब्बा पीक भी है जो ये पीर पंजाल रेंजेस में ही पाई जाती है, पीर पंजाल रेंजेस में ही पाई जाती है। ये इंपॉर्टेंट पीक है पीर पंजाल रेंजेस की। तो हाईएस्ट पीक पूछेंगे तो इंद्रासन ही जो है जो हाईएस्ट पीक है पीर पंजाल रेंजेस की। और ऑप्शन नंबर सी के बारे में बताऊं तो ये जो है वो सेकंड हाईएस्ट पीक मानी जाती है वर्ल्ड की, सेकंड हाईएस्ट पीक मानी जाती है वर्ल्ड की, सेकंड हाईएस्ट पीक मानी जाती है वर्ल्ड की, जो कि काराकोरम रेंजेस में पड़ती है, काराकोरम रेंजेस में ये जो है वो पड़ती है। और नंदा देवी के बारे में बताऊं तो ये पीक जो है वो उत्तराखंड में पड़ती है, उत्तराखंड में ये पीक जो है वो पड़ती है। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की तरफ। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ कह रहा है कि the foot hill of Himalayas, तो हिमालयाज का फुट हिल किसे कहा जाता है? क्या शिवालिक्स को कहा जाता है, या पूर्वांचल को कहा जाता है, या ग्रेटर हिमालयाज को कहा जाता है, या इनर हिमालयाज को कहा जाता है? तो इसका जो है वो ऑप्शन नंबर ए बनेगा, फुट हिल्स ऑफ हिमालयाज जो है वो शिवालिक्स को कहा जाता है। और शिवालिक्स को ही आउटर हिल्स के नाम से भी जाना जाता है, इन्हें आउटर हिल्स भी कहा जाता है, इन्हें जो है वो लोकली वो जम्मू हिल्स भी कहा जाता है, इन्हें लोकली जो है वो जम्मू हिल्स भी कहा जाता है। और शिवालिक्स की अगर मैं विड्थ, विड्थ की बात करूं, इनकी विड्थ जो है वो ट्वेंटी टू फिफ्टी किलोमीटर तक इनकी विड्थ आती है। और शिवालिक्स के सदर्न पार्ट में जो है वो जम्मू लोकेटेड है, शिवालिक्स के सदर्न में, सदर्न पार्ट में जो है वो जम्मू लोकेटेड है, सदर्न स्लोप में जम्मू आता है, सदर्न स्लोप ऑफ जम्मू आता है, शिवालिक्स जो है वो जम्मू आता है, सदर्न स्लोप ऑफ शिवालिक्स में जो है वो जम्मू पड़ता है, शिवालिक्स में जम्मू पड़ता है। ये इंपॉर्टेंट है, सदर्न स्लोप ऑफ शिवालिक्स में जो है वो जम्मू पड़ता है। और इन्हें जो है वो youngest and lowest range of Himalayas कहा जाता है, शिवालिक्स को यंगेस्ट एंड लोएस्ट, यंगेस्ट भी कहा जाता है और लोएस्ट भी कहा जाता है, लोएस्ट रेंज ऑफ हिमालयास कहा जाता है, रेंज ऑफ हिमालयास इन्हें कहा जाता है। और सी और डी ऑप्शन सेम ही है, ग्रेटर हिमालयास को ही इनर हिमालयास कहा जाता है। तो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्स कह रहा है कि Saser Kangri peak lies in which of the following mountain range. तो ससेर कांगरी पीक कौन सी माउंटेन रेंज में लाई करती है? ये मैंने आपको अभी ऊपर क्वेश्चन में एक्सप्लेनेशन में बताया। तो इसका जो है वो ऑप्शन नंबर सी बनेगा, काराकोरम रेंज में ही है जो वो ससेर कांगरी पीक पाई जाती है। और इसमें जो है वो एक दो इंपॉर्टेंट पीक और भी पाई जाती है, तो अगर उनके बारे में मैं आपको बताऊं तो इसका एक इंपॉर्टेंट पीक पाई जाती है काराकोरम रेंज में, जिसे कहा जाता है गशहब्रम। सॉरी, इसमें जो एक्सप्लेनेशन है वो मेरी सही नहीं है, तो मैं स्पेलिंग लिख देता हूँ। गशहब्रम जो है वो एक इंपॉर्टेंट पीक है जो वो यहाँ पाई जाती है काराकोरम रेंज में। और एक और पाई जाती है मशहर ब्रह्म, मशहर ब्रह्म भी एक इंपॉर्टेंट पीक है जो काराकोरम रेंज में ही पाई जाती है। और इसमें एक और पीक पाई जाती है दिस्थांगिल पीक, ये भी मैंने आपको अभी क्वेश्चन में डिस्कस किया, दिस्थांगिल पीक इंपॉर्टेंट पीक है, ये भी काराकोरम रेंज में ही पाई जाती है। और अगर आपको सियाचिन के बारे में बताऊं, डी ऑप्शन के बारे में बताऊं, तो ये जो है वो हिमालयन रेंज में हाई लार्जेस्ट Glacier है, हिमालयन रेंज में ये जो है वो लार्जेस्ट Glacier है, लार्जेस्ट Glacier माना जाता है। ये जो है वो सियाचिन Glacier जो है वो ये बिल्कुल बॉर्डर पे पड़ता है, इंडो तिब्बत के बॉर्डर पे पड़ता है, इंडिया और तिब्बत के बॉर्डर पे पड़ता है ये, इंडिया और तिब्बत पे। और ये जो है वो नदन लद्दाख में पाया जाता है, नदन लद्दाख में पड़ता है ये सियाचिन Glacier जो है ये नदन लद्दाख में पड़ता है। तो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन्थ की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन कह रहा है कि in which of the following part of Himalaya Pir Panjal ranges lie. तो पीर पंजाल रेंजेस जो है ये कौन से हिमालय के पार्ट में आते हैं? क्या ये ग्रेटर हिमालय में आते हैं? नहीं, इसका ऑप्शन ये कट जाएगा। क्या ये काराकोरम रेंजेस में पड़ते हैं? नहीं, ये भी नहीं, इसका ऑप्शन बनेगा। क्या ये मिडल हिमालय में पाए जाते हैं? तो जी हाँ, ये इसका ऑप्शन नंबर सी बनेगा। क्वेश्चन नंबर सेवन का ऑप्शन जो है वो सी बनेगा। मिडल हिमालय में ही है जो वो पीर पंजाल रेंजेस पाई जाती हैं। और अगर आपको मैं थोड़ा सा डी ऑप्शन के बारे में बताऊं हिमाचल, तो ये जो है लेसर हिमालयास का नेम है। लेसर हिमालयास को जो है वो हिमालयास को जो है वो हिमाचल कहा जाता है। लेसर हिमालय जिन्हें मिडल हिमालयास भी कहा जाता है, मिडल हिमालयास भी इसे कहा जाता है। और मिडल हिमालयास में ही j&k एंड श्रीनगर का जो हाईवे है, श्रीनगर का हाईवे है ये पाया जाता है, श्रीनगर का हाईवे पाया जाता है, हाईवे पाया जाता है। मिडल हिमालयास में ही त्रिकुटा हिल्स पाए जाते हैं, त्रिकुटा हिल्स जिसमें माता वैष्णो देवी का श्राइन जो है वो बना हुआ है। तो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट कह रहा है कि famous Mansar and Sunisar lake is a part, sorry famous famous Mansar and Sunisar lake lies in which part of Himalayas. तो मानसर और सुनीसर लेक जो है वो कौन से हिमालयास के पार्ट में पाए जाते हैं? तो इस क्या ये शिवालिक्स में पाए जाते हैं, क्या ये मिडल हिमालयास में पाए जाते हैं, क्या ये ग्रेटर ग्रेटर हिमालयास में पाए जाते हैं या नन ऑफ अबव? तो इसका जो है वो ऑप्शन नंबर सी बनेगा। मानसर और सॉरी मानसर और सुनीसर लेक जो है ये हिमालय सॉरी शिवालिक्स में पाए जाते हैं। और शिवालिक्स के, के सदर्न स्लोप में जम्मू पाया जाता है, मैंने आपको अभी बताया सदर्न स्लोप में शिवालिक्स के जम्मू पाया जाता है। और शिवालिक्स में कुछ इंपॉर्टेंट हिल्स भी आती हैं, जैसे इसमें एक हिल्स आती हैं जम्मू हिल्स, ये शिवालिक्स में पड़ती हैं। और इसमें शिवालिक्स हिल जो है ये अरुणाचल तक प्रदेश तक स्ट्रेच होते हैं, अरुणाचल प्रदेश तक ये फैले हुए हैं। तो अरुणाचल प्रदेश में भी शिवालिक्स के कुछ इंपॉर्टेंट हिल्स आती हैं, जैसे डाफला आती है, अबोर आती है, पठाई आती है। ये कुछ इंपॉर्टेंट पीक्स हैं जो अरुणाचल प्रदेश में पाई जाती हैं और शिवालिक्स में पाई जाती हैं। तो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ कह रहा है कि the Chenani Nashri tunnel lies in which of the following mountain range. Chenani Nashri tunnel है ये कौन से mountain ranges में पाया जाता है? क्या ये शिवालिक्स में पाया जाता है, क्या ये पीर पंजाल रेंजेस में पाया जाता है, क्या ये काराकोरम रेंजेस में पाया जाता है, या ये नन ऑफ अबव? तो इसका जो है वो ऑप्शन नंबर ए ही बनेगा। चनैनी नाशरी टनल भी जो है ये शिवालिक रेंज में ही पाया जाता है। शिवालिक रेंज जिन्हें आउटर हिल्स आउटर हिल्स कहा जाता है, जम्मू हिल्स कहा जाता है, इनको हम डिस्कस कर चुके हैं, तो इन इनमें और इसको और डिस्कस नहीं करेंगे। तो आपको मैं पीर पंजाल रेंजेस के बारे में थोड़े से पॉइंट बताता हूँ। इसमें एक इंपॉर्टेंट पास आता है पीर की गली।
पीर की गली जो कि कनेक्ट करता है कश्मीर टू रजौरी, जो कि कश्मीर को कनेक्ट करता है रजौरी और पुंछ के साथ। कश्मीर टू रजौरी और पुंछ को, पुंछ के साथ जो है ये पीर की गली से कनेक्ट करती है पुंछ के साथ। और अगर पूछा जाए जम्मू एंड कश्मीर को सेपरेट कौन सा पास करता है, तो जम्मू को जो है सेपरेट करता है कश्मीर से, वो भी पीर पंजाल पास ही करता है। पीर पंजाल रेंजेस ही जो है ये जम्मू और कश्मीर को जो है ये सेपरेट करते हैं। तो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेंथ की तरफ। Question number ten, question number tenth कह रहा है कि the tulip garden of Srinagar is located situated on the foothill of which of the following mountains. तो कौन से माउंटेन्स के uh, जो है वो फुटहिल में जो है वो तुलिप गार्डन पाया जाता है। तुलिप गार्डन के बारे में बात करें तो ये जो है वो largest tulip garden of Asia है। ये एशिया का सबसे बड़ा तुलिप गार्डन है, largest tulip garden of Asia, ये एशिया का सबसे बड़ा है। तो ये कौन से माउंटेन के फुटहिल पे पाया जाता है? क्या ये शिवालिक्स के फुटहिल पे पाया जाता है, क्या ये पीर पंजाल के फुटहिल पे पाया जाता है, क्या ये जबरवन माउंटेन के फुटहिल पे पाया जाता है, या ज़ंस्कार माउंटेन के फुटहिल पे पाया जाता है? तो इसका जो है वो ऑप्शन नंबर सी बनेगा, ये जो है वो जबरवन माउंटेन के फुटहिल पे पाया जाता है। तो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर इलेवन कह रहा है कि Siachen glacier lies in which of the following mountain range. तो कौन सी माउंटेन रेंज में जो है वो सियाचिन Glacier पाया जाता है? तो क्या ये काराकोरम रेंज में पाया जाता है, क्या ये ज़ंस्कार रेंज में पाया जाता है, क्या ये लद्दाख रेंज में पाया जाता है, या ये बाल सॉरी या ये बालतारो, बालतारो जो है Glacier है, क्या ये बालतारो Glacier? तो ये तो ऑप्शन बनेगा नहीं। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का ऑप्शन नंबर ए आंसर बनेगा। सियाचिन Glacier जो है ये काराकोरम रेंज में पाया जाता है। सियाचिन Glacier के बारे में मैंने आपको अभी बताया, ये जो है वो लार्जेस्ट Glacier, लार्जेस्ट Glacier है हिमालयन रेंज में, सॉरी हिमालयन रेंज में जो है ये लार्जेस्ट Glacier है हिमालयन रेंज में। इसकी लेंथ की बात करूं तो ये जो है वो 72 किलोमीटर इसकी लेंथ है। और ये जो है वो इंडो तिब्बत के बॉर्डर पे पाया जाता है, इंडिया और तिब्बत के बॉर्डर पे पाया जाता है। और अगर इन काराकोरम रेंज की बात करें, इसकी बात करें तो इसमें कुछ इंपॉर्टेंट और भी ग्लेशियर्स पाए जाते हैं, जैसे बियाफो Glacier इसमें एक इंपॉर्टेंट Glacier पाया जाता है, नुब्रा Glacier इसमें एक इंपॉर्टेंट Glacier पाया जाता है, सालतारो Glacier इसमें एक इंपॉर्टेंट Glacier पाया जाता है, सालतारो, ये कुछ इंपॉर्टेंट ग्लेशियर्स पाए जाते हैं। और डी ऑप्शन जो है ये बालतारो Glacier, ये भी काराकोरम रेंज में पाया जाता है। और बालतारो Glacier के जो है ये सेकंड लार्जेस्ट Glacier है हिमालयन रेंज में, सेकंड लार्जेस्ट Glacier जो है ये हिमालयन रेंज में, और इसकी लेंथ जो है वो 62 किलोमीटर लेंथ है। तो अगर फर्स्ट लार्जेस्ट Glacier पूछा जाएगा तो सियाचिन Glacier बनेगा आंसर, और अगर सेकंड लार्जेस्ट Glacier पूछा जाएगा हिमालयन रेंज में तो बालतारो Glacier आंसर बनेगा। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ की तरफ। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ कह रहा है कि Ladakh range lies between, Ladakh range कौन सी रेंजेस के बीच में आती है, कौन से हिमालय के बीच में आती है? तो पहले मैं आपको नॉर्थ टू साउथ पूरा ही बता देता हूँ, फिर हम इस क्वेश्चन को एलिमिनेशन के साथ निकाल देंगे। तो सबसे ऊपर जो है वो काराकोरम रेंज पाई जाती है, नॉर्थ में सबसे जो है वो काराकोरम रेंज पाई जाती है, उसके नीचे लद्दाख रेंज आती है, उसके नीचे ज़ंस्कार रेंज आती है, उसके नीचे जो है वो पीर पंजाल रेंज आती है, पीर पंजाल, उसके नीचे जो है वो अपना ग्रेटर हिमालयास का पार्ट आता है, ग्रेटर हिमालयास आते हैं उसके नीचे। सॉरी इसका गलत बोल दिया मैंने थोड़ा सा। ज़ंस्कार रेंजेस के नीचे जो है ये ग्रेटर हिमालयास आते हैं, ज़ंस्कार रेंजेस के नीचे ग्रेटर हिमालयास आते हैं और ग्रेटर हिमालयास के नीचे जो है वो पीर पंजाल रेंजेस आती हैं, पीर पंजाल रेंजेस आती हैं और पीर पंजाल रेंजेस के नीचे जो है ये शिवालिक्स का पार्ट आता है, शिवालिक्स आते हैं जिन्हें आउटर हिल्स भी कहा जाता है। तो अब हम एलिमिनेशन के साथ जो है वो आंसर को निकाल देंगे। ये नॉर्थ टू साउथ मैंने आपको बता दिया। तो क्वेश्चन कह रहा है लद्दाख रेंज कौन सी रेंज के बीच में आती है, तो क्या ये ज़ंस्कार और ग्रेटर हिमालय के बीच में आ रही है? नहीं, ये तो काराकोरम और ज़ंस्कार के बीच में आ रही है, तो ऑप्शन नंबर ए बनेगा नहीं। ऑप्शन नंबर बी भी नहीं बनेगा, काराकोरम और शिवालिक्स के बीच में भी लद्दाख रेंज नहीं पड़ रही है, इसका ऑप्शन नंबर सी बनेगा। तो काराकोरम रेंज, लद्दाख रेंज जो है वो काराकोरम, काराकोरम और ज़ंस्कार रेंज के बीच में पड़ती है। और अगर पूछा जाए कौन से दो रिवर्स के बीच में लद्दाख रेंज पड़ती है, तो ये जो है वो इंडस और श्योक रिवर के बीच में जो है वो लद्दाख रेंज पड़ती है। इंडस रिवर और श्योक रिवर के बीच में जो है वो लद्दाख रिवर पड़ती है। अगर पूछा जाएगा लद्दाख रेंज कौन से दो रिवर्स के बीच में पड़ती है, तो इन दो रिवर्स के बीच में पड़ती है। और अगर पूछा जाएगा कौन सी दो रेंजेस के बीच में पड़ती है, तो काराकोरम और ज़ंस्कार रेंज के बीच में पड़ती है। तो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्टीन कह रहा है कि which one of the following valley start on the base of Zojila pass. Zojila pass के बेस पे जो है वो कौन सी वैली पाई जाती है? जोजिला पास जो है ये ज़ंस्कार रेंज में पाया जाता है, मैंने आपको अभी बताया, ये जो है वो ज़ंस्कार रेंज में पाया जाता है पास, ये ज़ंस्कार रेंज में पाया जाता है। कारगिल डिस्ट्रिक्ट में ये पाया जाता है, कारगिल डिस्ट्रिक्ट में ये पास पाया जाता है। और इसकी जो है ज़ंस्कार रेंज की अगर हाईएस्ट पीक की बात करें तो ये जो है वो कामेत पीक है। तो क्वेश्चन पूछ रहा है कि जोजिला पास जो है इसके साउथ में कौन सी वैली आती है, इसके बेस में कौन सी वैली बढ़ती है, तो इसका जो है वो ऑप्शन नंबर ए बनेगा, द्रास वैली जो है ये जोजिला पास के बेस में पड़ती है। तो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कह रहा है कि Hemis national park of Ladakh come under which Himalayan range. Hemis national park जो लद्दाख में पड़ता है, पहले इसके बारे में थोड़ी सी बात करते हैं। ये एशिया का सबसे बड़ा, सॉरी, ये एशिया का सबसे बड़ा नेशनल पार्क है, एशिया का सबसे बड़ा नेशनल पार्क है, एशिया का ये लार्जेस्ट नेशनल पार्क है। और ये जो फेमस है, फेमस है स्नो लेपर्ड्स के लिए ये फेमस है, स्नो लेपर्ड के लिए ये जो है वो फेमस है।
तो अब क्वेश्चन पूछ रहा है कि ये कौन सी mountain ranges में आता है, क्या ये ट्रांस हिमालयास में आता है, क्या ये ग्रेटर हिमालयास में आता है, क्या ये शिवालिक्स में आता है, या ये लद्दाख रेंज में आता है। तो इसका जो है वो ऑप्शन नंबर ए बनेगा, हेमिस नेशनल पार्क जो है ये ट्रांस हिमालयास में आता है। तो ये प्लीज़ याद रखें, इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है क्योंकि ये एशिया का सबसे बड़ा नेशनल पार्क है, तो पूछा जा, जा सकता है कि ये कौन सी mountain ranges में आता है। तो ये जो है वो ट्रांस हिमालयास में आता है। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की तरफ। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ कह रहा है कि on which mountain is Amarnath cave situated. तो अमरनाथ केव जो है वो कौन सी माउंटेन के, के सॉरी कौन सी माउंटेन में ये सिचुएटेड है? क्या ये शिवालिक्स में सिचुएटेड है, क्या ये नुनकुन रेंज में सिचुएटेड है, क्या ये अमरनाथ माउंटेन में सिचुएटेड है, या ये तोश मैदान में सिचुएटेड है? तो इसका जो है वो ऑप्शन नंबर सी बनेगा। अमरनाथ केव जो है ये अमरनाथ माउंटेन में अमरनाथ माउंटेन में सिचुएटेड है। और एक क्वेश्चन पूछा गया था एफ डब्ल्यू में जो एग्जाम हुआ था कि अमरनाथ यात्रा का बेस कैंप कौन सा है, बेस कैंप जो है वो किसे का, कौन सी जगह को माना जाता कहा जाता है, कौन सी बेस कैंप ऑफ अमरनाथ यात्रा, अमरनाथ यात्रा। तो बेस कैंप अमरनाथ यात्रा का जो है वो पहलगाम में है, पहलगाम में। और अगर मैं ऑप्शन नंबर बी के बारे में बताऊं, नुनकुन रेंज के बारे में बताऊं, तो ये जो है वो लद्दाख और कश्मीर के बॉर्डर पे पाई जाती है। लद्दाख और कश्मीर के बॉर्डर के बीच में ये जो है वो रेंज पड़ती है, लद्दाख और कश्मीर के बॉर्डर के बीच में ये रेंज पड़ती है, बिल्कुल उनके बॉर्डर पे ये रेंज पड़ती है, बॉर्डर पे। तो आज के लेक्चर में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। आज के लिए इतना ही, मिलेंगे अगले लेक्चर में। जय हिंद, बाय बाय।